पूर्ट सब्सक्राइब करें ने लेकर एक और नहीं वीडियो जैसा कि आप सभी को पता चल गया होगा कि WPGA 2020 डिजट अनॉंस हो चुके हैं साथ तारिको साथ स्टुडेंट्स को उनका रैंक पता चल गया होगा और अभी उनके मन में बहुत ही कॉमन डाउट है कि किन किन कॉलेज के कितने रैंक पर क्या होनी चाहिए तो यह वीडियो है आपके लिए जिसमें मैं आपको बता रहा हूं वीडियो के अंदर चली शुरू करते हैं तो जैसा कि मैंने कहा मैं बताने वाला हूं वीडियो के अंदर आने वाले कुछ बढ़िया कॉलेज के क्लोजिंग यह काफी जादा इंपॉर्टेंट है जानना क्योंकि जादे तर क्या होता कभी कभी स्टुडेंट जब कांसिलिं करना रहता है तो वो उल्टा बुल्टा कॉलेज देते हैं क्योंकि उनको पता नहीं रहता है कि इस कॉलेज की रहें के हिसाब से मुझे यहाँ एडमिशन मिल सकता है या नहीं मिल सकता है तो वो हो सकता है कोई कॉलेज को ऊपर दे देते हैं को नीचे देते हैं जिसके वज पर जादपुर युनिवर्सिटी देखते हैं अलग-अलग डिपार्टमेंट के इसकी ओपनिंग और क्लोजिंग राइंग लास्ट येर की तो अगर बात कर लें कम्प्यूटर साइंस की तो कम्प्यूटर साइंस में टोटल 81 सीट एविलेबल है इस युनिवर्सिटी में और इसकी ओपनिंग राइंग थी तू या वन कंजिटर कर लिजिए और क्लोजिंग राइंग रही थी इसकी 79 के अप्डॉक्स और अगर इलेक्ट्रिकल इंजिनिएरिंग के बारें बात कर लें तो 135 सीट है एविलेबल यहां पे जिसमें 59 है इसकी ओपनिंग रही थी लास्ट अगर इंफोर्मेशन टेकनलोजी की तो टोटल सेवेंटी नाइन सीट है इसकी ओपनिंग रही थी 97 और क्लोजिंग रही थी 339 और अगर कोड ब्रांच के तरफ देख रहे हैं तो मेंकल इंजिनिएरिंग में टोटल 135 सीट है इस उनिवर्जिटी में और इसकी ओपनिंग र लेंग रही थी अप्रॉक्स 500 के आसपास और अगर बात कर लें आपका चैमिकल इंजिनिएरिंग की तो टोटल 105 सीट है और इसकी ओपनिंग रही थी 370 और यह थी सेवेंटी और क्लोजिंग रही थी अप्रॉक्स 704 के अधब आते हैं हमारे अगले कॉलिज पे जो की है और closing rank नहीं थी 1971, computer science पे इतनी seats फुल हो चुकी थी last year के rank के हिसाब से और अगर information technology IT की बात कर ले तो 114 seat available है total जिसमें की 1557 से opening rank सुड़ हुई थी और closing rank है इसकी 3454 पे बंद हो गई थी पूरी counselling और अगर बात के लिए easy की electronics और communication की तो total 171 seat है या available जिसमें से opening rank रही थी 1303 और closing rank रही थी 3677 और अगर electrical engineering की देख ले तो 114 seat total available है जिसमें से opening rank रही थी 1757 और closing rank रही थी 5448 और lastly बात कर ले mechanical engineering की तो 57 seats ही है इस college में mechanical engineering करने के लिए जिसमें से 1813 पर शुरू होती है इसकी opening rank और closing rank बंद हुई थी है और जहां companies आती जो companies visit करती है उस department के लिए तो वह सब उनकी closing और opening rank मैं आपको बता रहा हूं तो अगर देख लिए बात heritage की तो heritage institute of technology की computer science में total 171 seats है जहां उनकी opening rank रही थी 803 और closing rank रही थी 3000 के आसपास last year की और अगर electrical engineering की बात कर ले तो 57 seats ही है available और जिसमें की closing rank रही थी वहां की 5971 पर close हो चुका था electrical engineering और अगर इसी की बात कर ले electronics and communication की तो 171 seats है इसमें भी coffee seats है heritage में और इसकी भी closing rank की अगर सिर्थ बात करते जाए तो 5282 पर भी ये बंद हो चुका था और अगर information technology की बात कर ले तो उससे 57 seats ही available है information technology की जिसमें की इसकी opening rank थी 3,289 और closing rank रही थी 4,241 यहां पर information technology की seats full हो चुकी थी और lastly अगर मैं बात कर लूँ core department में civil की तो civil की closing rank थी 9,000 और अगर मैं mechanical engineering की बात कर लूँ तो mechanical engineering की closing rank थी approximately 7,000 के आज पास तो बढ़ते हैं एक लिए college की तरफ जो की है techno India main short leg में तो अगर बात करें computer science की तो 114 seats है total computer science में जहां पे इसकी रही थी closing rank की बात कर ले तो 4,805 पे बंद हो गई थी computer science के लिए counseling और अगर electronics and communication ECE की बात कर ले तो वहां पे 7,499 अप्रोप 7,500 पे बंद हो गई थी counseling ECE के लिए और IT information technology के बात कर ले तो 6,945 पे ही बंद हो गई थी information technology के लिए तो अगर बात कर ले कुछ core department की जिसे electrical, civil और mechanical तो electrical की closing rank रही थी यहां पे 10,000, mechanical की यहां पे closing rank रही थी 11,580 और lastly civil engineering की यहां पे closing rank थी 14,502 तो बढ़ते हैं हमारे अगर college की तरफ जो की है NSAC निताजी शुबास engineering college अगर बात कर ले सीधे इसकी department और cutoff की तो computer science के तरफ देखे तो 114 seats available थी last year जिसमें की cutoff गई थी 10,371 थी इसकी closing rank लेकिन मुझे information मिली है इस साल के इस साल computer science में IT में काफी seats बढ़ी है computer science में approximately 180 seats हो गई है इस college में 2020 admission के लिए और IT में भी 90 से लेके 120 seats बढ़ा दी गई है तो हो सकता है जो 10,000 है closing rank है CSE के लिए वो increase हो सकता है इस साल तो वो तो बात के बात है अगर last year की cutoff देख ले बाकी department की तो इसी electronics और communication की cutoff गई थी 17,588 last year की और अगर information technology की बात कर ले तो इसकी रहें गई थी 16,000 की अप्रोप्स last year और अगर civil और mechanical की बात कर ले तो इस साल हो सकता है इस college में civil और mechanical की seat घटाई जाए और अगर देख ले last year के cutoff civil और mechanical के तो अप्रोप्स के थे 35,000 civil का गया था और mechanical engineering का गया था 29,910 याँके अप्रोप्स 30,000 के आसपास इसकी closing रहे थी और अगर बात कर ले बायो मेडिकल की तो बायो मेडिकल भी है डिपार्टमेंट है इस college में जहाँ पे seats थी last year 32 और अगर बात कर ले इसकी closing rank की तो वो है 30,590 इस college के लिए तो बढ़ते हैं हमारे अगले college की तरफ जो कि हल दिया institute of technology तो अगर CSE की बात कर ले किया तो CSE में total seats थी 114 और इसकी closing रहे थी अप्रोक्स 5,436 के आसपास और अगर EC की बात कर रहे electronics और communication की तो इसकी रहें गयी थी 8,858 पे गयी थी इसकी closing rank और साथ ही अगर chemical engineering की बात कर ले तो chemical engineering की closing rank थी 13,550 information technology की बात कर ले तो 57 seats थी total available information technology के लिए जहां पे closing rank गई थी IT के लिए 7,256 और अगर बाकी department जैसे electrical की बात कर ले तो electrical की closing rank थी 10,666 और civil की थी जैसा मैंने बताया 14,586 food technology भी है जो के काभी बढ़िया department है इस college का काफी placement होती है food technology से वहां की closing rank थी 29,000 के आसपास और production engineering भी एक department है इस college में जहां पे 57 seats अबलेबल थी last year उसकी closing rank थी 32,629 तो बढ़ते हैं हमारे last college की दरफ जो की है RCC Institute of Information and Technology अगर सीदे-सीदे बात कर ले इसकी computer science की cut-off की तो वह थी last year की 10,449 और seats थी total 126 और अगर electrical engineering की बात कर दे तो उसकी cut-off थी 19,233 अगर ECE की electronics और communication की बात कर ले तो 126 seats थी total available जहां पे 16,096 गई थी इसकी closing rank ECE के लिए और information technology के लिए भी 126 seats है इस college में और जहां पे इसकी cut-off थी 17,157 information technology के लिए और lastly अगर applied electronics की बात कर ले तो 63 seats है इसमें applied के लिए और जिसकी closing rank थी approximately 30,000 तो यह थे West Bengal के अंदर आने वाले कुछ बढ़िया colleges उनकी opening और उनकी closing rank ताकि आपको कोई दिकत ना हो अपने counseling और choice filling के time में यह college को arrange करने में तो बस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही उमीद करता हो आपको यह वीडियो अच्छे लगी होगी तो इस like कीजे share कीजे अपने दोस्तों के साथ साथ ही साथ अगर आप इस channel पर नहीं आए तो जल्दी सी जल्दी से subscribe कीजे ताकि ऐसी informative वीडियो आपके पास पहुंचती रहे और अगर आपको अपने rank कोई भी college वेस्ट बंगल के अंदर या फिर कोई भी other state के अंदर कोई भी doubt हो किसी college को लेके rank जाननी हो कट आफ जानना हो या फिर आपको कोई भी personal doubt हो तो आप सीधा comment section में हमें बता सकते हैं या सीधा सीधा आप हमारे साथ जूर सकते हैं उमीद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तब तक के लिए जम के मैंनत करते रहे हैं अपने examination के लिए best of luck stay at home be safe